Hello friends, welcome in this video. और इस वीडियो में हम लोग आज Jharkhand academic council board model set 3 का जो क्वेश्चन है फर्स्ट फ्लाइट किताब का 5 मार्क्स के लिए लॉन्ग क्वेश्चन आंसर्स में, उसको हम लोग आज पढ़ेंगे और साथ में याद भी कर लेंगे, डिस्कस भी कर लेंगे। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, why did Lencho write a letter to God? Lencho ने पत्र, भगवान को पत्र क्यों लिखा? Lencho's field were totally destroyed by the hailstorm, but in the hearts of Lencho and his family there was a single hope, help from God. तो इसको हम लोग हिंदी में समझते हैं कि lencho ने परमेश्वर या भगवान पत्र क्यों लिखा। lencho के खेतों को ओलावृष्टि ने पूरी तरह से नष्ट कर दिया था, लेकिन lencho और उसके परिवार के दिलों में एक ही उम्मीद थी और वह थी भगवान की मदद या परमेश्वर की मदद। Lencho thought on the problem all through the night. He decided to write to God about his problem. So in the morning he wrote a letter to God. In it he wrote him to send him 100 pesos immediately. तो रात भर lencho ने समस्या पर विचार किया। उसने अपनी समस्या के बारे में भगवान को लिखने का फैसला किया। इसलिए सुबह उन्होंने भगवान को एक पत्र लिखा। इसमें उसने उसे तुरंत 100 पेसोज भेजने के लिए लिखा था। तो ये थर्ड नंबर है paragraph. The letter reached the postmaster. He read it out with curiosity. He was a kind man and decided to help Lencho. He collected 70 pesos with great effort. This he put in an envelope and signed God on the letter. Lencho got it when he came to the post office. तो इसको हम लोग हिंदी में ट्रांसलेट करते हैं। तो पत्र पोस्ट मास्टर के पास पहुंचा। उन्होंने इसे जिज्ञासा के साथ पढ़ा। वह एक दयालु व्यक्ति थे और उन्होंने lencho की मदद करने का फैसला किया। उन्होंने बड़े प्रयास से 70 पेसोस का संग्रह किया। यह उन्होंने एक लिफाफे में डाला और पत्र पर भगवान पर हस्ताक्षर किए। lencho को यह तब मिला जब वो डाकघर आए। However, Lencho, instead of being grateful, was angry. He immediately wrote another letter to God. In it, he complained against the post office employees. He had, after all, a very firm faith in God. He was sure that part of money had been stolen by the post office staff. हालांकि lencho आभारी होने के बजाय गुस्से में था। उसने तुरंत भगवान को एक और पत्र लिखा। इसमें उन्होंने डाकघर के कर्मचारियों के खिलाफ शिकायत की। आखिर उन्हें परमेश्वर पर बहुत दृढ़ विश्वास था। उन्हें यकीन था कि पैसे का कुछ हिस्सा डाकघर के कर्मचारियों द्वारा चुरा लिया गया था। तो फ्रेंड्स, इसी कारण से lencho ने भगवान को पत्र लिखा था। आप लोग को उसका आंसर मिल गया होगा। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। झारखंड एकेडमिक काउंसिल जो मैट्रिक एग्ज़ाम होने वाला है 2021 के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो thanks for being with me, have a nice time, thanks.